नमस्कार दोस्तों, मैं अभिनव श्रीवास्तव आपके अपने चैनल इंग्लिश डोज विद अभी में आप सभी का स्वागत करता हूं। तो मित्रों, आज मैं आप लोगों के बीच हूं Parts of Speech के तीसरे टाइप Adjective और उसके प्रकार के साथ में। तो मित्रों, आज मैं हर बार की तरह आप लोगों के लिए ऐसी ट्रिक लेकर के आया हूं जिससे आप Adjective को मात्र दो सेकंड से तीन सेकंड के अंदर आप उसको ख़त्म कर देंगे और हमेशा याद रहेगा आपको, ये मैं आपको विश्वास के साथ कह सकता हूँ। तो आइए मित्रों, ज़्यादा समय ना लेते हुए मैं आपको लेकर चलता हूँ आगे की ओर। तो मित्रों, सबसे पहले मैं आपको बता दूँ, मेरा टारगेट हमेशा ही रहता है कि मैं आपको कम शब्दों में ज़्यादा चीज़ें समझाऊं और आपके समय को बचाऊं कि दोस्तों आपके लिए समय की बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंस है। तो मित्रों, यदि आप चाहते हैं कि आपका समय बचे तो आप हमसे जुड़ें और वीडियो को यदि आप पसंद करते हैं तो उसे लाइक करते हुए शेयर करिए। तो आइए दोस्तों, मैं आपको लेकर चलता हूं आज के टॉपिक Adjective की तरफ और वीडियो को अंत तक देखिएगा दोस्तों, क्योंकि अंत में मैं आपको ऐसी ट्रिक दूंगा जो मैंने अभी आपको बताया, आप कभी भी भूल नहीं पाएंगे, ये मेरा वादा है। तो आइए आगे लेकर चलता हूँ आपको। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ Adjective क्या है मित्रों। तो मैं आपको बताऊँ Adjective क्या है तो बस इतना समझिए। और हाँ दोस्तों, यदि अभी तक आपने मेरी पिछली दो वीडियोस नहीं दी हैं तो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में उसका लिंक भी दे दूंगा, आप वहां से जा करके या डायरेक्ट मेरे चैनल पर भी जा करके आप उन दो वीडियो को जरूर देखिए, क्योंकि Parts of Speech से जरूर प्रश्न बनता है। तो आइए शुरू करते हैं मित्रों। सबसे पहले मैं आपको बताता हूँ Adjective क्या है। तो मैं अगर बात करूँ Adjective की तो आप देख सकते हैं एन Adjective describes और modifies noun and pronoun in a sentence. मित्रों, Adjective क्या है? अगर Adjective की बात करें तो दोस्तों उसे कहते हैं विशेषण, ठीक है। तो आप ये समझ लीजिए कि किसी भी सेंटेंस में, किसी भी वाक्य में जो भी शब्द Noun या फिर प्रोनाउन को दोस्तों डिस्क्राइब करें, उन्हें मॉडिफाइज करें, क्वालिफाइज करें, मतलब उनकी विशेषता बताएं, ठीक है, तो आपके वही शब्द दोस्तों हो जाएंगे Adjective. अब मैं आपको एंड और मैं आपको थोड़ा बता दूं कि it's normally indicates quality, size, shape, duration, feeling and contents, ठीक है। अब मैं आपको एक एग्जाम्पल के द्वारा समझाता हूँ, आपको बिल्कुल दिमाग में आपके उतरेगा ये बात। तो आइए समझते हैं एग्जाम्पल के द्वारा। मित्रों, आप यहाँ देखिए, मैंने दो तरह के एग्जाम्पल आपके लिए लिए हैं कि राम इज़ अ स्टूडेंट और सेकंड एग्जाम्पल है कि Ram is a brilliant student. तो मैं आपको सबसे पहले मैंने दो क्यों लिए, अब मैं आपको इस चीज़ को समझाते हुए आगे बढ़ता हूँ। देखिए यहाँ पर है, सबसे पहले मैंने आपको बताया था कभी भी कोई नाम आए तो वो हमेशा Noun हो जाता है, तो मतलब आपका जो राम है वो यहाँ पर Noun है, ठीक है। अब मैंने आपको बताया कि Noun या प्रोनाउन जो भी जिसकी विशेषता बताए जो शब्द, वही Adjective मतलब विशेषण है। तो देखिए राम इज अ स्टूडेंट, तो दोस्तों यहाँ पर बात एक आई कि राम एक विद्यार्थी है। अब देखिए दूसरा स्टूडेंट में अब आप एग्जांपल देखिए दोस्तों, पहले सेंटेंस से ये नहीं पता चल पा रहा है कि वो कैसा विद्यार्थी है, अच्छा विद्यार्थी है मतलब पढ़ने में अच्छा है या पढ़ने में कैसा है, ये नहीं पता चल रहा है। लेकिन आप दूसरे एग्जाम्पल को देखिए तो यहाँ लिखा है कि Ram is a brilliant student, मतलब कि राम आपका दोस्तों Noun है और यही इसकी विशेषता क्या है कि ना दोस्तों राम एक स्टूडेंट है, लेकिन कैसा स्टूडेंट है दोस्तों, तो वो एक आपका ब्रिलियंट स्टूडेंट है, इसलिए जो ब्रिलियंट वर्ड आपका आ रहा है वही दोस्तों हो जाएगा Adjective. ठीक है मित्रों, आप समझ चुके होंगे, तो मैं आपको आगे लेकर के चलता हूँ उसके टाइप की ओर। ठीक है, अगर मैं आपको समझाऊं कि टाइप की बात करूं मित्रों, तो मैं आपको टाइप दिखाता हूं जल्दी जल्दी से कि सबसे पहला टाइप आपका बनता है Proper Adjective या descriptive, quantitative, numeral, demonstrative, distributive, interrogative and possessive. मित्रों ये आपके आठ प्रकार हैं Adjective के, इनको याद करना बहुत ही आसान बात नहीं है, आप इनको भूल सकते हैं, इसलिए अंत तक वीडियो को देखिए। मैं यकीन से कह सकता हूं, आप मेरा विश्वास करिए कि आपको ऐसी ट्रिक दूंगा अंत में कि आप भूल नहीं पाएंगे। तो आइए मैं सबसे पहले आपको इनके टाइप के बारे में जल्दी जल्दी से समझा देता हूं और उसके बाद मैं आपको बताऊंगा ट्रिक। तो मित्रों यदि मैं बात करूं प्रॉपर Noun की, तो दोस्तों प्रॉपर Noun दोस्तों क्या है, तो मैं आपको ये कह सकता हूं कि proper noun is one derived from a proper, sorry दोस्तों Proper Adjective क्या है, तो proper adjective is one derived from a proper noun. मतलब दोस्तों मैंने आपको Noun में प्रॉपर Noun के बारे में बताया था कि जो भी फेमस या आपकी स्पेसिफिक थिंग्स हैं वो आपकी प्रॉपर Noun होती हैं। एक बार वीडियो को देखिएगा Noun की तो आपको अच्छे समझ में आएगा। तो दोस्तों वही आपका Proper Adjective हो जाएगा। जैसे मैंने एग्जांपल के तौर पर था English लैंग्वेज या फिर आपका विक्टोरियन एटीट्यूड या इंडियन ओशन एग्जांपल्स लिए हैं। अब डिस्क्रिप्टिव की अगर मैं बात करूं तो दोस्तों डिस्क्रिप्टिव आपका कैसा हो जाएगा, तो मैं आपको बताना चाहूँगा मित्रों कि it shows the kind and quality of a person और थिंग। मतलब आपको दोस्तों एक बात और याद रखिए कि डिस्क्रिप्टिव जो आपका होता है दोस्तों, इसको हम लोग एक और नाम से जानते हैं, कभी-कभी प्रश्न में अलग तरह से पूछता है, तो याद रखिए कि Adjective of, Adjective of quality दोस्तों इसको भी कहते हैं, ये बात याद रखिएगा, कभी-कभी इस नाम से आता है। तो आपको याद रखना है, जैसे मान लीजिए हमने कहना है, मैंने अभी आपको एग्जांपल दिया था ब्रिलियंट स्टूडेंट, या फिर जैसे यहाँ एग्जांपल है आप ब्रेव पर्सन, तो कैसा पर्सन है, ब्रेव है, ये उसकी quality है। ठीक है, आगे लेकर चलता हूँ क्वांटिटेटिव। ठीक है, तो इसे दोस्तों क्या कहते हैं, एडजेक्टिव्स ऑफ क्वांटिटी, मतलब जिनसे हमें क्वांटिटी की बात पता चले तो वो दोस्तों हो जाता है आपका Adjective ऑफ क्वांटिटी या क्वांटिटेटिव Adjective. दोस्तों इसे हिंदी में कहते हैं परिमाण वाचक विशेषण। अब मैं आपके लिए कुछ वर्ड्स को, इंपॉर्टेंट वर्ड्स को बता देता हूं, जैसे आपका मच है, ठीक है, आपका इनफ है, या फिर आपका दोस्तों ऑल आपका यूज कर सकते हैं आप यहाँ पर, या फिर आप दोस्तों, अ, लिटिल यूज कर सकते हैं, आपका फ्यू यूज कर सकते हैं। ठीक है दोस्तों, तो ये जैसे भी ये सब वर्ड्स हैं ये आपकी क्वांटिटी को बताते हैं। आगे लेकर चलता हूँ न्यूमेरल, और न्यूमेरल से आप समझ सकते हैं कि जहाँ पर हमें नंबर्स के बारे में पता चल जाए वही आपके न्यूमेरल्स होते हैं। तो दोस्तों मैं आपको एक बात इससे और बता देना चाहता हूँ कि न्यूमेरल्स में दोस्तों आपके दो तरह के आ जाते हैं, एक डेफिनाइट आ जाता है और दूसरा दोस्तों इनडेफिनाइट आ जाता है। मतलब जहाँ पर हमें कोई निश्चित बात दोस्तों पता चल जाए वो दोस्तों आपका डेफिनाइट हो जाएगा, और जहां अनिश्चित बात हो, मतलब पूरी बात साफ ना हो पा रही हो, तो वहाँ इनडेफिनाइट हो जाएगा। मित्रों मैं आपको एक एग्जाम्पल के द्वारा समझा देता हूँ जल्दी से, क्योंकि मैं ज़्यादा आपका समय इससे नहीं लेना चाहता हूँ। तो मैं आपको आगे समझाऊँ अगर, तो देखिए कि अगर हम डेफिनाइट न्यूमेरल का सबसे पहले एग्जाम्पल लेते हैं तो मैं आपको एग्जाम्पल के द्वारा समझाता हूँ। जैसे मान लो मैं कह दूँ कि I have, I have two, I have two chairs, मैं आपसे ये एग्जाम्पल के द्वारा समझाता हूँ। तो देखो, देखिए आप यहाँ पर कि आई हैव टू चेयर्स। सबसे पहली बात दोस्तों प्रोनाउन की क्वालिटी क्या है कि उसके पास चेयर्स हैं। आप कितनी चेयर्स हैं दोस्तों, तो आप एक बात समझ सकते हैं कि यहाँ पर टू चेयर्स हैं, मतलब क्वांटिटी क्या है, टू है, नंबर ऑफ चेयर्स कितना है दोस्तों, टू है। तो दोस्तों ये आपका जो टू वर्ड हो जाएगा यही आपका दोस्तों क्या हो जाएगा, यही आपका हो जाएगा आपका ये Adjective ऑफ नंबर या फिर आपका Numeral Adjective. अगर अब मैं दोस्तों आपको एग्जांपल एक दूसरा लेकर दिखाऊं कि ये तो डेफिनाइट की बात हो गई, अब इनडेफिनाइट की तरफ अगर चलें तो दोस्तों मैं आपसे ये कह सकता हूं कि many, many boys, many boys came here, मतलब क्या है कि बहुत से, सॉरी दोस्तों मैं एक बार फिर से लिखता हूं, मैनी बॉयज केम हेयर। ठीक है, अब यहाँ पर देखिए दोस्तों मैं आपको एक बात यहाँ पर समझाना चाहूँगा कि देखिए आपका यहाँ पर लिखा है मैनी, तो दोस्तों मैनी का मतलब ये तो समझ में आ रहा है कि बहुत सारे, लेकिन ये नहीं पता चल पा रहा है कि कितने, सौ आए, पचास आए या फिर कितने आए, ये हम नहीं जान पा रहे हैं। तो यहाँ पर पूरी बात साफ नहीं, इसलिए वो इनडेफिनाइट Numeral Adjective हो जाएगा। ठीक है, तो आगे मैं आपको लेकर चलता हूँ इसके अगले टाइप की ओर। अगला टाइप आपका बनता है डेमॉन्स्ट्रेटिव दोस्तों Adjective. अब डेमॉन्स्ट्रेटिव की अगर बात करें दोस्तों तो मैंने आपको यहाँ पर प्रोनाउन पढ़ाया था और प्रोनाउन में मैंने आपको सिर्फ चार शब्द दिए थे। आप एक बार मेरी वीडियो देखिएगा प्रोनाउन की, आपको बेहतर समझ में आएगा। आप देखिए मैंने आपको चार वर्ड दिए थे यहां पर कि दिस, दैट, दीज और दोस्तों दोज. मैंने आपको बताया था कि अगर इन चार में से कोई भी वर्ड आपको दिखाई दे जाए तो आप तुरंत समझ लीजिए कि वो डेमॉन्स्ट्रेटिव हैं। अगर बात करें दोस्तों डेमॉन्स्ट्रेटिव की, तो दोस्तों जो संकेतवाचक विशेषण उसे ही हम लोग हिंदी में कहते हैं संकेतवाचक विशेषण। तो दोस्तों मतलब जो हमें संकेत के द्वारा चीज़ों को समझाए, किसी व्यक्ति को, नाउन को मतलब, या फिर प्रोनाउन को। तो अब हम आगे बढ़ते हैं और आगे मैं आपको लेकर चलता हूं या अगर मैं आपको इसके लिए एक एग्जांपल दे दूं तो आप एग्जांपल दे सकते हैं। यहाँ पर एक मैं आपको दिखाऊंगा अभी एक एग्जांपल। एग्जांपल दोस्तों मान लीजिए मैं आपको देता हूं कि that, that boy is my friend. तो मतलब देखिए मैंने दोस्तों इंडिकेट किया, मान लीजिए वहाँ पर बहुत सारे लोग खड़े हैं, तो मैंने एक इंडिकेशन के साथ बताया कि दैट बॉय मतलब जो वह लड़का है वही मेरा दोस्त है। तो यहाँ पर जो दैट वर्ड है उसने संकेत किया है, इसलिए वो दोस्तों क्या हो जाएगा। और दोस्तों बॉय आपका यहाँ पर एक Noun की तरह यूज हो रहा है, तो Noun की दोस्तों quality मतलब उसे क्वालिफाइज कौन कर रहा है, दैट कर रहा है, तो मतलब आपका यही डेमॉन्स्ट्रेटिव हो जाएगा। आगे मैं अगर आपको दिखाऊँ डिस्ट्रीब्यूटिव, दोस्तों डिस्ट्रीब्यूटिव का मतलब है, मैंने ये भी आपको pronoun में बताया था, which separates from a group on a, uh, caste, मतलब जो आपको एक कास्ट या ग्रुप से अलग कर दे, सेपरेट करे, वही डिस्ट्रीब्यूटिव हो जाता है, मतलब विभाग सूचक जिसे हिंदी में कहते हैं। तो दोस्तों यदि इसके लिए मैं आपको दिखाऊं तो ईच एवरी आइदर नाइदर, आपके यही चार वर्ड याद रखिए दोस्तों, ये आपका pronoun और Adjective दोनों में काम आएंगे, तो इसलिए अच्छे से याद रखते हुए रखिए। अब आगे पहुंचते हैं और आगे मैं आपको इंटेरोगेटिव के साथ समझाना चाहूँगा कि ये दोस्तों आपका हो जाता है क्या, प्रश्नवाचक विशेषण। तो दोस्तों जैसा मैंने आपको समझाया कि अगर मैं एक एग्जांपल के तौर पर आप यहाँ एग्जांपल देख भी सकते हैं, लेकिन मैं अगर आपको दूसरा एग्जांपल दिखाऊं कि मान लीजिए मैं कहता हूं कि हुज, अगर मैं आपको दिखाऊं एक दूसरा example, whose house is this, तो मित्रों आप देख सकते हैं कि अगर हम यहाँ हुज वर्ड देखें तो आप यहाँ पर एक बात समझ में आ जानी चाहिए आपके कि ये जो हुज है दोस्तों, हाउस सबसे पहले आपका Noun है। अब Noun की दोस्तों quality मतलब मॉडिफाइज या क्वालिफाइज कौन कर रहा है, तो ये हुज वर्ड जो दोस्तों है ये आपका बता रहा है हाउस की quality, मतलब इसका मतलब है यह घर किसका है। तो दोस्तों यहाँ पर किसका के लिए ये आपका आ गया हुज और यही आपका हो जाएगा Interrogative Adjective. तो मित्रों अब आपके सब्र, आपका जो धैर्य था, आपने बहुत देर धैर्य रखा। अब मैं आपको लेकर चलता हूं आपकी सॉलिड ट्रिक की ओर, जिसके द्वारा आप एकदम उंगलियों पर रखेंगे अपने Adjective के टाइप को। तो आपको लेकर चलता हूं ट्रिक की ओर। दोस्तों मैं आपको दिखाता हूं ये ट्रिक, बहुत ही दोस्तों मज़ेदार और अच्छी ट्रिक है। एक बार आप देखेंगे आप कभी भी भूलेंगे नहीं। आपको मैं दिखाता हूं, देखिए ट्रिक क्या है दोस्तों कि पापा ने डांट कर दीदी को इंटरव्यू के लिए पोस्ट करने को कहा, या आप दोस्तों जो भी कहें कि कहा, आप सोच सकते हैं। तो देखिए दोस्तों कैसे याद करेंगे आप इसको, मैं आपको बताता हूं। आपको सिर्फ ये ट्रिक याद रखनी है और अगर आपने ट्रिक याद की तो आपको सब कुछ मैं आपसे बता सकता हूं या कह सकता हूं। देखिए अगर मैं कहूं कि पापा ने डांट कर दीदी को इंटरव्यू के लिए पोस्ट करने को कहा, तो सबसे पहला जो दोस्तों आपका पी से बन जाएगा आपका दोस्तों Proper Adjective. दोस्तों मैं आपको जो ट्रिक बता रहा हूं ये आप रट्टा मान लीजिए, कभी ज़िंदगी में नहीं भूलेंगे। अब मैं आपको लेकर चलता हूं आपके अगले बात को बताते हुए कि पापा ने डांट कर, तो दोस्तों अगर हम बात करें डांटने की दोस्तों, तो मैं आपको बता दूं ने से पहले आप यहाँ याद रखिए मैंने बताया था अभी न्यूमेरल, Numeral Adjective, ठीक है। आगे अगर ले चलूं डांट कर, तो डी से आपका हो जाएगा मित्रों क्या, आपका हो जाएगा डेमॉन्स्ट्रेटिव, ठीक है। आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, डेमॉन्स्ट्रेटिव हो जाएगा, ठीक है। अब आगे मैं आपको अभी और लेकर चलता हूं। अगर मैं आपको दूसरे से क्यू से दिखाऊं तो ये आपकी दोस्तों क्वांट क्वांटिटी के लिए दोस्तों यूज हो जाएगा, जिसे मैंने आपको बताया था क्वांटिटेटिव या फिर क्वांटिटिव, ठीक है। अगर मैं आपको दूसरे डी से बताऊं तो आपका ये आगे पहुंच करके बन जाएगा क्या दोस्तों, ये आपका बन जाएगा डिस्ट्रीब्यूटिव Adjective, ठीक है दोस्तों। अगर मैं आपको आगे लेकर के चलूं इंटरव्यू, तो दोस्तों इंटरव्यू से आपका इंटर से दोस्तों इंटरोगेटिव बन जाएगा आपका, ठीक है। और आपका अगर आगे मैं आपको दिखाऊं कि पोस्ट के लिए, तो मित्रों आपका जो पोस्ट है इससे आपका बन जाएगा पजेसिव आपका Adjective, ठीक है। तो दोस्तों इसके तहत आपने एक एक शब्द को एकदम पूरी तरह से रट्टा मार लिया होगा कि आपने अगर इतना याद रख लिया कि पापा ने दीदी को डांट कर इंटरव्यू के लिए पोस्ट करने को कहा, तो दोस्तों एक सामान्य सा वर्ड है, एक पूरा सेंटेंस है सामान्य सा, तो मेरे ख्याल से इसमें आपको कोई समस्या नहीं होनी चाहिए। एक सेंटेंस और आपके उंगलियों पर होंगे Adjective. तो मित्रों आज की वीडियो यदि आपको अच्छी लगी है तो आप वीडियो को जरूर शेयर करिएगा, लाइक करिएगा और मुझसे जुड़िएगा, क्योंकि मैं इसी तरीके की अलग-अलग कम समय में आपको चीज़ों को समझाते हुए ऐसी ट्रिक लेकर आऊँगा जिससे आपका समय भी बचेगा और आपको आसानी से कभी ना भूलने वाली ट्रिक पता चल जाएगी। तो मित्रों आगे मैंने आपके लिए कुछ विशेष एडजेक्टिव्स भी यहाँ पर मैंने दिए हैं, तो आप एक बार चाहें तो आप इसको भी देख लीजिएगा, ताकि आपको जो भी दिक्कत होने वाली है, मान लीजिए कोई डाउट आपको पहले से था तो वो आप ये वर्ड्स को एक बार देख लीजिए, कभी कभी पूछ लेता है। मान लीजिए आपको वॉइस दे दिया और आपसे ऐसे क्वेश्चन दोस्तों पूछ लेगा, मान लीजिए आपको वॉइस दे दिया, अब दोस्तों आपसे पूछेगा कि बताइए कि ये Noun है, pronoun है, वर्ब है या Adjective है, तो आप दोस्तों ये आपका Adjective हो जाएगा। जैसे मान लो कहना है कि सुरेश इज़ एन, सॉरी दोस्तों, अगर मान लीजिए मुझे कहना है Suresh is a wise person, तो दोस्तों मतलब सुरेश एक बुद्धिमान व्यक्ति है। तो दोस्तों कैसा व्यक्ति है, अगर हम सिर्फ ये कहते हैं सुरेश इज़ अ पर्सन, तो वहाँ पर कोई भी बात सामने निकल कर नहीं आती कि सुरेश की क्वालिटी क्या है। लेकिन अगर हम ये कह दें Suresh is a wise person, तो दोस्तों यहाँ पर सुरेश एक बुद्धिमान व्यक्ति है, मतलब सुरेश की क्वालिटी ये है कि वो बुद्धिमान है। तो दोस्तों यही जो वॉइस वर्ड हो जाएगा यही इसका Adjective हो जाएगा। तो मित्रों उम्मीद करता हूँ कि आपको मेरी ये वीडियो अच्छी लगी होगी। तो यदि आपको अच्छी लगी है तो प्लीज़ लाइक करते हुए शेयर करिए और पहली बार आए तो हमसे जुड़िए और हमारी वीडियो को देखते रहिए दोस्तों। तो बहुत बहुत धन्यवाद दोस्तों, आपका दिन शुभ हो।